हेलो फ्रेंज वेलकम बेक टो माई चैनल आज मैं बनाने जा रही हूँ विटामन सी के साथ नाइट क्रीम बनाने जा रही हूँ आज मैं तो यह देखिए इसका कलर कितना ही अच्छा है तो आपको इससे अपने फेस को रात को गौश करके अच्छे से स्केन को टोन करके आपक एक वीक तक इसका यूज करें और सुबह उठकर अपना फेस देखें कि आपकी स्केन बहुत ही क्लियर हो जाएगी इसके बहुत से बेनिफेट है आपकी स्केन पर जितने भी निशान है वो दूर हो जाएगी आपकी जो स्केन टैन हो जाती है वो भी ठीक हो जाएगी आपक आपको अच्छे से लगा लेना है अपने फेस पर मसाज करनी है आपको एक से दो मिनिट तक है ताके अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए आपकी स्किन पर मुझे इसकी स्मेल बहुत ही अच्छी लगी तो देर न करते हुए चलिए बनाना शुरू करते हैं जल्दी से सबसे पहले मैं लूँगी रोज वाटर इसमें ग्लेसरीन औरेडी एड है तो आप देख सकते हैं के ग्लेसरीन हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा है स्मूथ करता है रिंकल्स की प्रॉब्लम को दूर करता है रोज वाटर भी हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा है हमारी जो skin पर redness हो जाती है उसे ठीक करता है हमारे जो clog pose हो जाते है उसे ठीक करता है हमारी skin tone को ठीक करता है तो next हमारा जो अन्गिनियस है वो है orange peel powder तो इसमें है vitamin C मैंने घर में ही बनाया है आप भी असानी से घर में बना सकते हैं अगर आपको नहीं पता है तो मैं video description box में दे दूँगी इन दोनों को मैंने अच्छे से mix कर देना है और फिर इसको मैंने थोड़ी दे रख देना है 10 minute के लिए और फिर मैंने बाद में चान देना है vitamin C हमारी skin में जो धूब की वज़ा से हमारी skin का नुकसान होता है हमारी skin पर निशान पढ़ जाते हैं brown spot मन जाते हैं हमारी skin को तो वो ठीक करेगा हमारी skin के लिए बहुत अच्छा है vitamin C आपने देखा होगा vitamin C की कोई भी product आप बाहर से लेकर आते हैं बहुत ही expensive बनते हैं तो ये देखी मैंने अच्छे से इसे चान लिया है हमारी skin को nourish करता है हमारी skin को smooth करता है wrinkles की problem को दूर करता है हमारी skin पर किसी भी तरह की pimples की problem हो जाती है acne की problem हो जाती है उसे भी दूर करता है ये हमारे निशान skin पर किसी भी तरह के हो तो उसे भी दूर करता है next हमारा ingredients है aloe vera gel एलोवेरा जेल के आपो मैंने हर बार बताये है कि बहुत-बहुत पीनिफेटा हैं अगर आप फ्रेश उज सकते हैं तो फ्रेश उज उजने पार मैंने बना कर रखना है डाला है रोज डाला है तो आप इसे डाल भी सकते हैं केट कर सकते हैं कियो कि एक मांत के विए तो इसलिए रख लिया है तो नेस्ट हमारा विटामिन इवाइल हमीरिसometer के लिए बहुत ऐप कowa ४ कर रिंग्रीजियस है विटामन ए वायल हमारी सकिन के लिए बहत अच्छा है तो ये एक दम से बस आपको 30 सेकंड ही लगेंगे तो ये देखिए कितना अच्छे से बन गई है हमारी क्रीम बिल्कुल आपसानी से घर में बना सकते है इसका कलर भी देखिए नेचरल है मैंने कोई भी कलर इसमें एड नहीं किया है ये बजार की क्रीम से भी ज़्यादा वर्क करती है आप एक बार जरूर बना कर रखें तो मेरे पास ये कंटेनर है तो मैं इसमें निकाल कर रख लेती हूँ मैं जो भी चीजें बनाती हूँ मैं सेम ही यूज करती हूँ किये है वो आल नेचरल है विटामन सी की आप कोई भी क्रीम लेकर आते हैं नाइट क्रीम आपने देखा होगा कितनी एक्सपेंसव है तो उतने अच्छे से वर्क नहीं करती एक रात में ही आपको इसका फर्क नजर आएगा सुबा उठकर अपने फेज को आप देखें कि कितन स्मूथ है तो यह देखें बिल्कुल आपकी स्केन में अब्सॉर्व हो जाता है तो इसका कलर भी देखें कितना अच्छा है बहुत ही अच्छी बनी है बहुत अच्छी स्मेल है इसकी तो आपकी स्केन पर बहुत अच्छे से वर्क करती है तो फ्रेंग्स आई होप आज की जो मेरी वीडियो है अपने एंजवाई की हो अगर आप अंजवाई करें हैं तो प्लीज मेरी वीडियो को जादे से जादा शेयर करें लाइक करें कुमेंट करें प्यारे प्यारे और मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ तब तक अपना ख्यार रखें बाई बाई टेक क्यार